एक ट्यूबवेल खोदने वाला लड़का करता है कुछ ऐसा कि एक परिवार की इज्जत माटी में मिल जाती है। उसको ट्यूबवेल करना था एक दिन में और उसी काम को करता है वो तीन दिन में, जिसके पीछे होता है एक लड़की का कारण। घटना को पूरा जानना है तो आपको मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आए तो एक लाइक और एक शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पेज को फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूं आपके सामने राजस्थान के चूरू की सच्ची घटना। यहाँ पर एक परिवार, जिस परिवार को जरूरत थी पानी का ट्यूबवेल करवाने के लिए, जब ट्यूबवेल करवाने के लिए वो एक ठेकेदार से बात करते हैं तो वो ठेकेदार आता है जिसका नाम होता है किशन सिंह। किशन सिंह अपनी लेबर लेकर आता है और वो ट्यूबवेल करना शुरू कर देता है। जब वहां पर खुदाई चल रही थी, काम चल रहा था, तो गांव के और भी लोग वहां पर आए थे। वहीं पर दो लड़कियां आती हैं, एक का नाम कमला होता है और एक और उसके साथ लड़की होती है। वो ठेकेदार सुबह से बैठा हुआ था। खुदाई का काम एक साथ तो नहीं होता, उसमें थोड़ा वक्त लगता है और वो वहां पर कुर्सी पर बैठा था। तभी उसे चाय की तलब लगती है और वो उठकर चाय की खोखे की तलाश में निकल पड़ता है। तो उन लड़कियों से टकराता है और उनसे पूछता है, क्या इधर उधर कहीं चाय की दुकान है? तभी वो मुस्कुराती हैं और कहती हैं, तुम्हें चाय की क्या जरूरत है इतनी गर्मी में? तो वो कहता है कि मुझे पीनी है, आप कहीं हो इधर उधर तो मुझे बता दो। वो देखते ही कमला पर फिदा हो जाता है। तभी वो मुस्कुराते हुए कमला बताती है कि चाय की जो दुकान है थोड़ी ही आगे चलकर सीधे हाथ की तरफ है। वो वहां से जाता है और उन्हें देखता हुआ जाता है और जाकर चाय पीता है और फिर से आकर वहां पर बैठ जाता है। जो कमला थी उसके साथ में एक लड़की थी, उसी के खेतों में वो ट्यूबवेल हो रहा था। अब वो जाती है शाम को उसके लिए चाय बनाकर कमला को साथ लेकर जाती है उसे दोबारा से चाय देने के लिए। तो वो चाय पीता है और चाय पीते हुए उनसे ठिठोली करता है और वो लड़कियां मुस्कुराने लगती हैं। कमला जिसकी उम्र बीस साल थी, लड़का जो कि बत्तीस साल का था, काफी उम्र का गैप था दोनों में, लेकिन दोनों ऐसे मजाक कर रहे थे, ऐसे देख रहे थे एक दूसरे को, न जाने वर्षों से जानते हों। अब शाम हो जाती है, शाम को सभी लेबर वाले घर चले जाते हैं, वो भी चला जाता है और जाने के बाद दूसरे दिन वो लेबर को लेकर नहीं आता है। वो अकेला आता है और आने के बाद अब वो वहां पर कुर्सी लगाकर बैठ जाता है। उस लड़की के घर वाले आते हैं कि तुमने काम शुरू नहीं कराया। तभी वो कहता है कि मेरा एक इंस्ट्रूमेंट खो गया है, यानी ट्यूबवेल करने का जो सामान होता है उसमें से एक सामान गायब हो गया है, उसे लेने के लिए मैं मार्केट गया था तो उन्होंने कल के लिए बोला है, इसलिए मैं अपने सामान की रखवाली कर रहा हूँ और यहाँ बैठा हूँ।
जब वो वहां पर बैठा था तो कमला और वो लड़की उससे फिर मिलने जाती हैं, वहीं पर उसे चाय देकर आती हैं और वो लड़का उनसे बात करता है और कहता है कि तुम्हारे हाथ की चाय में तो जादू है, मुझे बहुत पसंद आई। तभी वो हंसकर कहती है, चाय तो ऐसे ही बनी है जैसे सभी बनाते हैं, तुम्हें इसमें इतना क्या पसंद आया? तभी वो कहता है कि तुम अपने हाथ से मुझे कुछ भी अगर दोगी वो मुझे बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि मुझे तुम बहुत ही पसंद आ गई हो और मैं तुमसे बेहद प्यार करने लगा हूँ। जैसे ही वो अपना इजहार करता है तो कमला उससे कहती है कि तुम मुझसे प्यार तो करते हो, पर मैं तुमसे बात कैसे कर सकती हूँ? तभी वो कहता है ये लो फोन और तुम मुझसे बात कर सकती हो। वो फोन ले जाती है और अपने घर चली जाती है और रात को दो दो चार चार घंटे वो उनसे बात करती है। तीसरा दिन होता है, तीसरे दिन वो अपनी लेबर को लेकर आता है और ट्यूबवेल को पूरा कराता है, यानी ट्यूबवेल कराता है। और ट्यूबवेल कराने के बाद अब उसका जाने का जब वक्त होता है तो कमला से बात करता है और कहता है मैं जा तो रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे बगैर कैसे रहूंगा। जैसे ही वो इस बात को सुनती है तो वो कहती है चलो मैं तुम्हारे साथ ही चल देती हूँ, इसमें क्या परेशानी है। और वो लड़की अपने दो चार कपड़े लेकर बैग में उसके साथ घर से फरार हो जाती है। जैसे ही वो फरार होती है तो उसके घर वालों को पता चलता है कि लड़की कहाँ है। तभी जो लड़की के साथ दूसरी लड़की थी कमला के साथ, वो उससे उसके घर वाले पूछताछ करते हैं कि वो तुम्हारे साथ घूमती थी, आखिर माजरा क्या है। तो उन्हें पता चलता है कि वो उससे बात करती थी और उसी के साथ वो फरार है। जब उसके साथ फरार की बात आती है तो उनके पास उसका नंबर था। फोन पर घर वाले उन्हें बहुत धमकी देते हैं कि तुम हमारे घर की इज्जत को उड़ा ले गए, ये तुमने क्या किया, हम तुम्हें जीवित नहीं छोड़ेंगे। जैसे ही वो इतनी धमकी देते हैं तो वो दोनों जाते हैं और कोर्ट मैरिज करते हैं। कोर्ट मैरिज करने के बाद पुलिस से सुरक्षा भी लेते हैं और पुलिस की सुरक्षा में वो दोनों रहते हैं। घर वाले रह जाते हैं हाँ दांत पीसते हुए, उनकी इज्जत को तो बट्टा लग ही चुका था, उनकी गांव में इज्जत नहीं रही थी उस बेटी की वजह से। जिस बेटी को 20 साल तक उन्होंने लाड से पाला पनौसा, आज वही बेटी उनको इतना बड़ा धोखा देकर जा चुकी थी। जब भी उनकी फोन पर बात होती कमला से या फिर किशन सिंह थे, तो वो यही बात बोला करते कि तुमने बहुत बुरा किया है, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। और इस बात का फायदा उठाते हुए वो पुलिस की सुरक्षा लेते हैं और पुलिस की सुरक्षा में अपना जीवन काट रहे हैं। इस कहानी को लाने का मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि अपनी बच्चियों को समझाएं, उनको समझाएं कि किसी भी अनजान व्यक्ति से बातें नहीं करें। उन दोनों में।
बारह साल का फर्क था, लेकिन फिर भी उस लड़की को वो फर्क समझ में नहीं आया और वो उसके साथ फरार हो जाती है। जिन माता पिता ने उसे बीस साल तक पाला, पनौसा, उसकी हर ख्वाहिश पूरी की, उनकी इज्जत, उनका प्यार उसे नजर नहीं आया। सिर्फ और सिर्फ तीन दिन का प्यार उस पर इतना हावी हो जाता है कि वो घर से फरार हो जाती है। आपको क्या लगा इस कहानी को सुनकर, कैसा होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगी है तो अपनी राय ज़रूर लिखना और इसको एक लाइक और एक शेयर ज़रूर दीजिएगा। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सतर्क कर देने वाली घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।